दस के समूह की मदद से दो अंकों की संख्याओं के उधार वाले घटाव।
बच्चों, आज बबली अपनी मम्मी के साथ मार्केट गई है। तो मार्केट में घूमते घूमते हम दस के समूह की मदद से दो अंकों की संख्याओं के उधार borrowing वाले घटाव Subtraction सीखेंगे। मम्मी, देखो, वहाँ आम मिल रहे हैं।
भैया, ये एक बॉक्स में कितने आम है?
एक बॉक्स में दस आम है। मेरे पास तीन दस और चार, यानी चौंतीस आम है।
आपको कितने आम चाहिए? मुझे आठ आम चाहिए।
मम्मी, आम वाले के पास टोकरी में खुले आम तो सिर्फ़ चार ही है तो वह हमें आठ आम कैसे देंगे?
अरे बेटा, मैं दस आम का एक बॉक्स इस टोकरी में खाली करूँगा। तो देखो, अब इस टोकरी में दस और चार चौदह आम है।
बबली, अब बताओ तो इन चौदह आम में से आठ आम हम खरीद लेंगे तो आम वाले के पास कुल कितने आम बचेंगे?
मम्मी दस दस आम के दो बॉक्स और टोकरी में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह आम। तो आम वाले के पास दो दस और छह इकाई यानी कि छब्बीस आम बचेंगे।
हाँ तो बबली, यहाँ हमने चौतीस आम में से आठ आम का घटाव किया तो हुए छब्बीस आम। मतलब चौतीस में से आठ आम कम करने से छब्बीस आम बचेंगे।
मम्मी, घटाव कैसे किया जाता है?
चलो समझाती हूँ। देखो, चौतीस में से आठ का घटाव करने के लिए हम चौतीस और आठ को इकाई दहाई के बॉक्स में रखेंगे। चौतीस यानी तीन दस और चार इकाई। अब आठ इकाई है तो उसे हम इकाई के बॉक्स में लिखेंगे। इसका दहाई का बॉक्स खाली रहेगा। अब हमें सबसे पहले इकाई वंस के बॉक्स की संख्या चार में से आठ का घटाव करना पड़ेगा।
हाँ, पर यहाँ इकाई के बॉक्स में चार तो आठ से छोटा है तो चार में से आठ का घटाव कैसे करेंगे?
हम्म छोटी संख्या में से बड़ी संख्या का घटाव नहीं कर सकते, इसलिए हम दहाई टेंस के बॉक्स की संख्या के पास से एक दस उधार बोरो लेंगे।
यानी इकाई के स्थान वाली संख्या अपने पड़ोसी दहाई की संख्या के पास से एक दस उधार ले सकती है है ना?
हाँ एकदम सही बबली। देखो, अब वंस के बॉक्स में हम चार की जगह एक दस और चार चौदह इकाई लिखेंगे और दहाई के बॉक्स में तीन दस की जगह दो दस लिखेंगे।
हाँ, अब हम सबसे पहले इकाई वंस के स्थान पर चौदह में से आठ का घटाव करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह बचेंगे।
हाँ, तो हम यहाँ इकाई के स्थान पर छह लिखेंगे। अब देखो, यहाँ दहाई टेंस के बॉक्स में दो दस है तो दो ही आएंगे, तो आंसर 26 मिलेगा।
हाँ, तो ऐसे ही चौंतीस माइनस आठ is equal to छब्बीस आम हुए, है ना?
सही कहा बबली। चलो अब दूध लेने चलते हैं।
चलो।
भैया, दूध के एक पैकेट का भाव क्या है?
एक पैकेट के सत्ताईस रुपए।
ये लो पचास रुपए।
अरे मम्मी, अंकल ने तो दूध के सत्ताईस रुपए कहे, तुम उन्हें पचास रुपए क्यों दे रही हो?
बबली, ये अंकल पचास रुपए में से सत्ताईस रुपए घटाकर मुझे बाकी के रुपए वापस देंगे।
पचास रुपए में से सत्ताईस रुपए घटाने से कितने रुपए मिलेंगे?
देखो, पचास यानी पाँच दस और सत्ताईस यानी दो दस और सात इकाई। चलो अब इन संख्याओं को इकाई दहाई के बॉक्स में लिखकर उनका घटाव करते हैं। सबसे पहले इकाई वंस के बॉक्स की संख्या का घटाव Subtraction करेंगे।
हम्म, यहाँ इकाई के बॉक्स में शून्य में से सात का घटाव नहीं हो सकता, इसलिए हम शून्य की पड़ोसी दहाई की संख्या पाँच दस से एक दस उधार लेंगे।
हाँ, तो अब इकाई के बॉक्स में हम शून्य की जगह दस इकाई लिखेंगे और दहाई टेंस के बॉक्स में हम पाँच दस की जगह चार दस लिखेंगे।
अब हम सबसे पहले इकाई के स्थान पर दस इकाई में से सात इकाई का घटाव करेंगे तो इकाई के स्थान पर एक, दो और तीन बचेंगे।
अब देखो, यहाँ दहाई टेंस के बॉक्स में चार दस में से दो दस का घटाव करेंगे तो दो दस मिलेंगे।
तो ऐसे दूध वाले अंकल पचास रुपए में से सत्ताईस रुपए का घटाव करके हमें दो दस और तीन इकाई यानी तेईस रुपए वापस देंगे।
शाबाश बबली, चलो अब घर चलते हैं।
हाँ तो दोस्तों, आज हमने दस के समूह की मदद से दो अंकों की संख्याओं का उधार borrowing लेकर घटाव Subtraction सीखा। अगली वीडियो में हम ऐसे ही घटाव के कुछ और उदाहरण समझेंगे।